हेलो गईज मेरा नाम है सारतक और आप लोग देख रहे हैं मोड एक्स्टेक स्वागाते दोस्तों आप सभी का इंडियन पीस सेटप्स के एपिसोड नमबर टू के अंदर और आज हम लोग देखने वाले हैं कुछ सस्ता बजट पीसी सेटप्स और अगर आपको भी पार्टिसिपेट करना इंडियन पीस सेटप्स के अंदर तो आपको डिस्क्रिप्शन में जो एक वीडियो को लिंक भी लेगा उसके अंदर मैंने आपको अच्छी तरीके समझा रखा है तो अगर आप लोग अब इंट्रेस्ट ऐसे ही PC related content के अंदर तो भाई क्या कर रहे हो फड़ा वड़ से करो चानल को सब्सक्राइब साथ ही वड़ा बाउस बेल अकन को भी ताकि है फ्यूचर में जो भी नवी डालूगा मिल जाएगी आप लोग उसके instant notification अब हम जादा time waste नहीं करते हैं फड़ा वड़ से वीडियो को हम शुरू करते हैं अगर आपको काफी सस्ते प्राइजेस के अंदर pre-built PCs को परचेस करना है तो अगर आपको अपने लिए PC विल्ड को परचेस करना है तो definitely इस website को check out करें link आपको मिल जाएगा description के अंदर जाके जरूर जरूर चेक आउट करना तो चलिए फटाफट से शुरूआत करते हैं और बात करते हैं हमारे सबसे पहले setup के बारे में तो ये आता है सौमजीद गोश की तरफ से इनकी age है 15 years old ये West Bengal के रहने वाले हैं और ये एक student हैं इनके setup को आप देख सकते हो इन्होंने बहुत ही जादा compact जगे पे अपने setup को बना रखा है और overall अगर मैं इनकी theme के बारे में बात करूँ तो इन्होंने कुछ-कुछ पीछे रेड लाइट की इन्होंने strips अगरा लगा रखी है तो लगबग जो इन्होंने अपना setup बनानी कोशिश करी है वो red and black kind of setup इन्होंने बनानी कोशिश करी है और इनका setup जो इतनी compact जगे पे है कि side में door है और side में अलमेरा है तो मतलब उसके बीचे बहुत कम जगे पे भाई ने अपने setup को बना रखा है फिर भी जो इनका overall जो इनकी desk है उसके ओपर neat and cleanliness है कोई बहुत जादा जो है मतलब बहुत जादा समान रखके उन्होंने बहुत जादा congested नहीं कर रखा है अपने setup को ठीक लग रहा है और अच्छा लग रहा है देखने में cleanliness के बारे में बात करूं तो इन्होंने काफी अच्छी neat and cleanliness maintain करके रखी हुई है इनके cabinet के अंदर भी जो हमें बिल्कुल भी dust देखने को नहीं मिलती बहुत जाद नहीं नहीं अपने setup को बना रखा है अब बात कर लेते हम लोग इनके PC specs के बारे में तो processor ये यूज़ कर रहे है Intel की तरफ से Core i3-9100F RAM ये यूज़ कर रहे है 8GB की Corsair की तरफ से graphics card ये यूज़ कर रहे है GTX 1650 और SSD ये यूज़ कर रहे है keyboard ये यूज़ कर रहे है Cosmic Byte का mouse ये यूज़ कर रहे Logitech G102 headset भी इनके पास headset ये ये यूज़ कर रहे है Red Gear का 7.1 Cosmo 7.1 speaker ये यूज़ कर रहे है Creative के और ये controller भी ये यूज़ करते है जो कि Red Gear का Wireless Pro controller है और इनो ने बता रखा है कि अपने PC को यूज़ कर रहे है mainly अपने school works के लिए या फिर अपने थोड़ा बहुत gaming and programming करने के लिए तो definitely आप इसके उपर अपना school का काम तो आप अराम से करी लेते होंगे साथ अगर आपको gaming करनी होती होगी तो 1650 और जो i3-9100F का जो ये combo है ये आपको 1080p के उपर क्योंकि आपको mouse जाए वो नीचे चलानी की अची जादा space देखने को नहीं मिलती होगी तो ये आपने काफी सही कर रखा है कि आपने mouse को उपर रखा हुआ है मैंने ऐसे चले लोग देखें बहुत congested जगह में अपने mouse को चला आते हैं पर फिर वो पता नहीं कैसी चला लेते हैं मेरेको भी समझ में नहीं आता तो ऐसे थोड़ा अगर space की कमी होती है तो mouse को थोड़ा उपर रखना चाहिए keyboard को नीचे रखना चाहिए ये आपने काफी साही चीज जोई इसके इंदर कर रखी है रही बात थोड़े बाद suggestions देने की तो देखो यार आपने जो अपने system को बना रखा है वो काफी ज़दा balanced बना रखा है हाला कि आपको 1650 की जगे RX 570 ले ले लेते हैं 1650 सूपर ले तो ज़दा बेटर था बट फिर भी हम इतनी complaint नहीं करते हैं अपने system को बना लिया है तो काफी बढ़ी है आप RAM से 1080p के उपर गेमिंग करी सकते हो monitor रहना आपके peripherals और आपका PC के specs है वो काफी ज़द सही है कोई भी issues मेरे को इसके अदर नहीं है बस आपको जो wallpaper है wallpaper थोड़ा सा और थोड़ा बहुत उसके अदर अगर wallpaper अच्छा होगा तो overall जो setup की look होती है वो भी बहुत ज़दा इंप्रूब हो जाती है thank you participate करने के लिए अब बात करते हमारे अगले setup के बारे में तो ये आता है दिवियत जोती दे की तरफ से ये भी 15 years old के हैं West Bengal के रहने वाले हैं ये भी same और इनका जो occupation है ये है एक student और एक YouTuber इनके setup को आप जैसी देखोगे तो आप देखोगे कि भाई पूरा मतलब हरा ही हरा महल बना रखा है भाई ने अपने पूरे setup के अंदर थोड़ा सा मैं आपको एक suggestion यहीं पर देना चाहता हूँ कि यार बहुत जादा ग्रीनी ग्रीनी हो रहा है आपको setup थोड़ा सा इसको थोड़ा कम कर लोगे तो बैटर रहेगा मतलब बहुती ज्यादा ग्रीनी ग्रीनी हो गया थोड़ा बहुत अगर इसमें जो मतलब एकदम जो exposure हो रहा है एकदम ग्रीन का कई बर क्या होता है फोटो में जो exposure होता है वो काफी बढ़ जाता है बात करें हम लोग इनके PC specs के बारे में तो ये यूज़ कर रहे है processor AMD के तरफ से Ryzen 5 1600 AF variant RAM ये यूज़ कर रहे है 16GB की single channel के अंदर graphics card ये यूज़ कर रहे है इसका refresh rate है keyboard ये यूज़ कर रहे Cosmic Byte की तरफ से CBGK12 mouse ये यूज़ कर रहे Dell की तरफ से और headset है इनका red gear का hell screen speaker ये यूज़ कर रहे Zebronic Spirit और भाई का ये कहना है कि ये अपने setup को यूज़ करते है video editing के लिए gaming करने के लिए साथ ही साथ अपने gameplays को record करने के लिए और साथ में इनोंने ये भी लिखा है कि ये बहुत जल्दी 1650 Super के अंदर भी upgrade करने वाले हैं तो बहुत अच्छी बात है कि आप RX 560 की जगे 1650 Super के अंदर upgrade करने वाले हो suggestions की बात अगर मैं जब करता ना तो उसके अंदर भाई मैं जरूर graphics card को mention कर देता और आपने खुदी कहा दिये कि आप upgrade करने वाले तो काफी अच्छी बात है इन्होंने अपने setup को काफी neat and clean रखा हुआ है ज़्यादा dust वगरा देखने को नहीं मिलती हाँ थोड़ा बहुत cluster है wires का यहाँ पर है उसको थोड़ा बहुत चलता है इतना क्योंकि यह सस्ता edition है तो इसके अंदर तो इतना चलता है और बात कर अगर इनकी cabinet के अंदर की तो cabinet के अंदर भी ऐसी कुछ खास dust वगरा देखने को नहीं मिलती और यह time to time हो सकता है कि अपने setup को clean करते रहते होंगे बात करूँ अगर मैं थोड़े बहुत suggestions के बारे में तो देखो वाई ऐसा है कि सबसे पहले तो आप अपनी RAM को dual channel के अंदर कर लो आपने 16GB की single मतलब एक ही RAM stick लिए अगर 88GB की 2 लेते तो आपको ज़ादा benefit हो था card के बारे में वो तो आपने खोदी कह दिया कि आप जो 1650 super के अंदर upgrade करने वाले हो तो भाई अगर आपको need हो तो और बात करो अगर मैं आपके rear fan के बारे में वो auto ARGB fan है तो भाई उसको अगर थोड़ा सा कर सकते हो तो उसको भी change कर ले क्योंकि अगर आपको एक theme overall maintain करनी है और अगर बजट है एक extra fan लेने का तो भाई fan जरूर add कर लेना थोड़ा बहुत और हर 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 हो जाएगा आपका setup बाकी वैसे जरूरी तो नहीं है क्योंकि RGB इतनी जादा performance नहीं देगी सबसे पहले अपने पैसे को जो हाड़वेर का definitely आप अपने जो है यह जो wires वगरा को जो cluster है आप इसको थोड़ा बहुत अच्छा कर लोगे definitely तो इनके ओपर थोड़ा जरूर काम करना so thank you so much for participating बात करें हमारे अगले setup के बारे में तो यह आता है सायान दास की तरफ से जो की 17 years old के है और यह भी West Bengal के रहने वाले क्या बात हो ही कि भाई ने जो है अपने PC को साइड में रखा हुआ है और एक स्टूल वगरा की उपर रखा हुआ है उसको क्योंकि इनको जो है नीचे नी रखना अपने PC को क्योंकि बाई इतनी सारी RGB लगई है अपने PC के अंदर तो वह भी तर दिखानी होती है तो इसलिए उन्हों अपने PC के अंदर जो टेबल का यूज करा है वो काफी छोटी है मतलब बहुत जादा बड़ी नहीं है तो इसलिए इनको भी जो है अपना keyboard जो है वो नीचे रखना पड़ता है माउस को ऊपर रखना पड़ता है ताकि अराम से अपने माउस को चला सके बात करे हैं इनकी specs क के बारे में ये यूज कर रहे है AMD के तरफ से Ryzen 5 1600, RAM ये यूज कर रहे है Corsair Vengeance, LPX 8GB RAM की टोटल 2 sticks और ये 3000 MHz की उपर clocked है, graphics card ये यूज कर रहे है GIGABYTE की तरफ से RX 570, cabinet ये यूज कर रहे है Antisports की तरफ से ICE 400TG, monitor ये यूज कर रहे है Acer Nitro और ये gaming monitor जो की 1080p का है और 75W का इसका refresh rate है Keyboard ये यूज कर रहे है Zebronics Transformer का Combo और Mouse भी जो इस Combo के अदर आ जाता है Headset ये यूज कर रहे है Boat की तरफ से Heads 900, speaker ये यूज कर रहे है Philips 2.1 speaker का चैनल और 2.1 चैनल के जो speaker ये यूज कर रहे है और Terabyte का Excellence USB speaker इन्होंने बताया कि अपने PC को यूज कर रहे है अपने PC के उपर जो सबसे ज़्यादा करते है वो है Games को खेलना इनका setup काफी ज़्यादा neat and clean है तो उस सो मेरे को बिल्कुल भी कोई भी शिकायत नहीं है काफी अच्छा लग रहा है इनका setup देखने में थोड़ा बहुत इन्हों डेकोरेट भी कर रहा है अपने setup को थोड़ जो इनका setup वो भरा बरा सा लगे बहुत ज़्यादा खाली खाली setup ना लगे बात करें अगर हम इनकी cabinet के अंदर तो cabinet के अंदर cable management तो इन्होंने काफी अच्छा करी रखा है सात्याद neat and cleanliness में इन्होंने काफी अच्छी maintain कर रखी है बिल्कुल भी dust बगेर आपको पूरे setup के जो कि ठीक है मतलब एकदम लटकान इसे तो काफी अच्छा ही कर रखा है बात करें अगर हम लोग थोड़े बहुत suggestions देने की तो बहुत suggestion जो है मैं कुछ ऐसा खास देना नहीं चाहता क्योंकि आपका system भी well balanced है और आपने cable management भी काफी अच्छी कर रखी है neat and clean भी है आपका setup उसको थोड़ी सी इजज़त मिल सके वो भी है थोड़ा ढंक से एक ही cabinet के अंदर आ जाए मतलब एक ही desk के उपर आपको जो है अच्छी तरीके से आपका सारा चीज़ जो है आ जाए और आपका setup जो देखने में फिर और ज्यादा बेटर लगेगा तो यही मेरी तरफ से आप भाई West Bengal की तरफ से आ रहे हैं लगता है West Bengal की जंता जादा ही देख रही है मेरे को और यह जो है law के student है तो भाई थोड़ा बहुत वकालत भी करते हैं इनके setup को आप जैसी देखोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई जो है बहुत ही जादा limited budget के अंदर होंगे तो भाई पीसी की specs बता देता हूं तो यह processor यूज कर रहे है AMD की तरफ से Ryzen 5 2600, RAM यह यूज कर रहे है Corsair Vengeance की LPX 8GB RAM की टोटल, दो स्टिक्स तो 16GB टोटल RAM यह यूज कर रहे है, graphics card है इनका, इसूस की तरफ से RX 570 OC Strix Edition, cabinet यह यूज कर रहे है Zebronics Matrix, peripherals की बारे हिम बात कर रहे हैं monitor यूज कर रहे है, कोई LG का, LCD monitor है, 60Hz का, कोई पुराना वाला monitor है इनका, keyboard ही यूज कर रहे है, Zebronics Max Pro, mouse ही यूज कर रहे है, Live Tech, Vulcan Gaming Mouse, headset ही यूज कर रहे है, Red Gear, Red Dragon, RGB, speaker चे यूज कर रहे है, FND के 2.1 चानल के speakers, और इनका यह कहना है कि अपने setup को यूज करते है, games खेलने क के लिए, साथियत, live stream करने के लिए, अपने YouTube चैनल के उपर, तो इनकी PC specs को देखकर के ही, आप समझ सकते हो, कि भाई, इनका budget जो है, वो काफी कम था, इनोंने बहुत जादा limited budget के अंदर अपना setup को create कर रहा है, और इनके peripherals को देखकर ही, आप समझ सकते हो, इनोंने जो के लिए, उसको अलग रखा हुआ है, बाकि अपने setup जो है, अलग रखा हुआ है, अब मेरे को नहीं पता भाई, side main के पास एक white table भी है, जैसे कि हम photos के अंदर देख सकते हैं, इनोंने उसके उपर अपना पूरा setup क्यों नहीं बनाया है, वो तो शायद इन ही को ही पता हुआ अगर आप एक जगे पर अपने setup को बनाया है, वो जादा बेटर लगेगा, side main white table है, उसके उपर पूरा setup आपका आ सकता है, उसके उपर लगा लो, मेभी हो सकता है, कुछ reasons होंगे, जिसकी वज़े से उनोंने ऐसा करा होगा, वो उन्हीं को पता होगा, बाकि अगर theme के बार white, red, purple, मतलब पूरी दिवाली बना रखी है, भाई ने, wall paper bean का बिल्कुल यह अलाग है, उसके अंदर yellowish वगेरा आ रखा है, तो इन्होंने कोई theme बनाने की overall कोशिश नहीं करी है, बाकि cleanliness के बारे में बात करें, तो उन्होंने as such कुछ खास cleanliness वगेरा maintain नहीं कर रखी है, और cable management के तो भाई ने बिल्कुल भी सोचा ही नहीं कि cable भी manage करनी होती है अपने setup के अंदर, तो cable management तो यह भूली गए कि भाई यह भी एक चीज हमें करनी होती है, अब बात करते हैं हम लोग थोड़े बहुत suggestions के बारे में, तो यहर सबसे पहला suggestion तो मेरे पास यही है आपके P वाला monitor यूज करनी हो मेरे साबसे मेरे को exactly नहीं पता कि यह 1080p है, इन्होंने mention भी नहीं करा है कि 1080p है या 720p monitor है, तो वैसे monitor को upgrade करना चाते हो तो भाई definitely सबसे पहले monitor को ही upgrade करना, अगली चीज मैं आपको यह बताना चाता हूँ कि भाई, cable management प्लीज उसके उपर ध्यान दो तो यह भी एक चीज होती है, इसको भी थोड़ा maintain रखो, cables को थोड़ा बहुत manage करो, अच्छी तरीकी से route करो cables को, और थोड़ा बहुत manage करो अपने system को तो और ज़्यादा बेटर लगेगा फिर वो देखने पे, अगली चीज यह है कि आपने इतनी सारी RGB तो लगा दी है, मत इसके अंदर थोड़ी बहुत एक color scheme बनानी कोशिश करो, तो वो ज़्यादा बेटर लगेगा, मतलब यह हरा, पीला, लाल, नेला, यह सब जला रख है अपने, इसके एक overall अच्छी सी theme बनानी कोशिश करो, and last मेरा suggestion आपके लिए यही है, कि भाई देखो ऐसा अपने setup को एक setup जो अच्छी तरीके से लगा देना, और फिर आपको setup और वी ज़्यादा अच्छ लाइगा देखने में, तो बस यही कुछ suggestions थे मेरे पास आपके लिए, thank you so much यार, participate करने के लिए, तो I hope की वीडियो आपको काफी अच्छी लगए, अच्छी लगए, तो वीडियो को ज़ गय कि लिए अच्छ लाइगा